अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप? आज हम पढ़ेंगे present continuous tense के बारे में। present continuous tense क्या होता है, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन समझिए कि डेफिनेशन present continuous tense होता क्या है। present continuous tense एक ऐसा वर्ब होता है या एक ऐसा हमारे पास टेंस है जो कि शो करता है कि कोई भी जो एक्शन है, कोई भी काम जो है वो तकरीबन near future के अंदर जो है वो टेक प्लेस होने लगा है, यानी कोई भी काम near future में वाक़ होने लगा है, ऐसे टेंस को हम present continuous tense बोलते हैं। अगर present continuous tense की एग्जांपल्स की बात करें तो सबसे पहली बात उर्दू के फ़िक्रात की अगर बात की जाए, लिविंग इन पाकिस्तान, पाकिस्तान के अंदर चूँकि हमारी जो कौमी ज़बान है वो उर्दू है, तो हम अक्सर आपस में उर्दू में बात कर रहे होते हैं, तो हम कभी गौर नहीं करते कि मैं किस टेंस में बात कर रहा हूँ। तो अब गौर कीजिएगा इस वीडियो को देखने के बाद कि उर्दू फ़िक्रों के आखिर में रहा है, रही है, रहे हैं वगैरह आता है। इसकी ये पहली पहचान है। This is the first identification, specially when we take the example of Urdu sentences. तो रहा है, रही है, रहे हैं वगैरह आता है उर्दू फ़िक्रों के आखिर में। Uh, जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे ये समझ लें, uh, मसलन uh, मैं कहता हूँ यहाँ पे कि वो लाहौर जा रहा है। अब देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, रहा है आ रहा है, तो ये किसकी मिसाल है, ये किसकी पहचान है, ये present continuous tense को शो कर रहा है। इसी तरह अगर दूसरी एग्जांपल की मिसाल है, उर्दू के फ़िक्रों के एंड पे अड़ा है, अड़ी है, अड़े है वगैरह आता है। जैसे आप ये समझ लें कि यहाँ पे ये पहली मिसाल थी। दूसरी क्या है कि फ़कीर दरवाज़े पर खड़ा है, ये देखो, या फ़कीर दरवाज़े पे खड़े हैं, मतलब अड़ा है, अड़ी है वगैरह आता है। या ट्रेन स्टेशन पे खड़ी है या बस स्टेशन पे खड़ी है, बस जो है वो क्या कहते हैं उसको, बस स्टैंड पे खड़ी है। मतलब ये भी हमारे पास टेंस कौन सा है, ये present continuous tense होता है जी। तो अगर इसको बनाने की बात करें कि इंग्लिश के अंदर यानी अंग्रेज़ी में ये फ़िक्रात बनाते कैसे हम, तो ये बहुत आसान है, इसके अंदर किसी किस्म के कोई मसला है नहीं है। सबसे पहली बात बहुत इंपॉर्टेंट जो वो ये है कि इसकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो इज़ एम आर होते हैं, ठीक है। इसके जो हेल्पिंग वर्ब है वो कौन कौन से हैं, इज़ एम और आर। तो जैसे कि पर्सनल प्रोनाउंस होते हैं हमारे पास, ही, इसी तरह शी, इसी तरह इट, या आप कोई सिंगुलर नेम की अगर एग्जांपल लें, सॉरी ये अगर किसी सिंगुलर नेम की मिसाल लें, यानी कोई असलम अकरम वगैरह, जैसे मैं लास्ट वीडियो में भी बात कर रहा था कि पाकिस्तान की अक्सर बुक्स के अंदर असलम अकरम का नाम बहुत मशहूर है, कोई असलम अकरम वगैरह या मेरा नाम आ गया मोहम्मद बिलाल, ट्रेनर ऑफ इंग्लिश, अगर कोई मेरा नाम आ गया तो हमने इसके साथ इन पर्सनल प्रोनाउंस के साथ आपने क्या यूज़ करना है जी, आपने इज़ यूज़ करना है। ये एक ऐसा हेल्पिंग वर्ब है जो ही, शी, इट या कुछ सिंगुलर नेम के साथ आप इसको इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह अगर बात की जाए हमारे पास जो एम है, ये एम जो होता है हमारे पास, ये आई के साथ इस्तेमाल किया जाता है। पर्सनल प्रोनाउन जो फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है, ये दो किस्म के फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन होते हैं, एक आई होता है, एक वी होता है, ठीक है। तो आई के साथ हमेशा आप क्या यूज़ करते हैं, एम यूज़ करते हैं अगर present continuous tense हो तो। उसके बाद अगर बात की जाए हमारे पास जो आर है, ज़ाहिर है रेस्ट ऑफ द जितने भी पर्सनल प्रोनाउंस है, जैसे आप यू के एग्जांपल ले लें, इसी तरह आप वी के एग्जांपल ले लें, दे के एग्जांपल ले लें, या कोई प्लूरल नेम्स आ जाते हैं तो उनके साथ आप क्या यूज़ करते हैं जी, आर इस्तेमाल करते हैं। आर किस किस के साथ इस्तेमाल होता है, वी के साथ, यू के साथ, इसी तरह दे के साथ। ये ऐसे पर्सनल प्रोनाउंस हैं जिनके साथ आप आर का इस्तेमाल करते हैं, या कोई प्लूरल नेम्स आ जाते हैं, जैसे मैं कहता हूँ कि असलम और अकरम लाहौर जा रहे हैं, असलम और अकरम जो है वो स्टेशन पर खड़े हैं, मतलब क्या है ये किसकी इस इनके साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब हम यूज़ करते हैं, आर यूज़ करते हैं। तो आई होप आपको यहाँ तक समझ आई होगी कि present continuous tense के अंदर ये जो हेल्पिंग वर्ब है यानी इज़ एम आर, ये किस पर्सनल प्रोनाउन के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब हम यूज़ करते हैं। अब हम आगे चलते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि इसके बनाने का तरीका क्या है। सबसे पहले हमने क्या करना होता है इसके अंदर, सबसे पहले हम लगाते हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या होता है, काम करने वाले को बोलते हैं। इसी तरह उसके बाद आपने हेल्पिंग वर्ब लगाने, उसके बाद आपने प्रेजेंट पार्टिसिपल यूज़ करना है, यानी हेल्प फर्स्ट फॉर्म के साथ आपने I N G लगाना होता है। उसके बाद आपने ऑब्जेक्ट लिखना होता है, ठीक है। अगर इनको उर्दू में बात की जाए तो सब्जेक्ट फ़ाइल को बोलते हैं। फ़ाइल क्या होता है, काम करने वाले को बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि वो लाहौर जा रहा है, हम यहाँ पे एक फ़िक्र लिखते हैं, इसको तो पहले मैं आपको समझा लूँ। वो लाहौर जा रहा, वो लाहौर जा रहा है। तो इसमें अगर गौर कीजिए कि इसके अंदर फ़ाइल कौन सा यानी सब्जेक्ट कौन सा है, ये वो है। इसी तरह जाना क्या है, ये एक वर्ब है यानी वर्ब है जिसको उर्दू में फ़ेल बोलते हैं, और लाहौर क्या है, ये ऑब्जेक्ट है हमारे पास। अब इसको अब, अब इसी सेंटेंस को हम कन्वर्ट भी करेंगे। पहले मैं आपको बता दूं कि अगर इसका मनफी बनाना हो तो इसमें कोई मसला नहीं है, बहुत आसान है, कोई इशू नहीं है। आपने क्या लगाना है, पहले सब्जेक्ट, फिर आपने is am are depending on the personal pronoun की ही है, शी है, इट है, दे है, वी है, यू है, या कोई सिंगुलर नेम है या कोई प्लूरल नेम्स हैं, depending on the personal pronouns आपने इसमें से एक हेल्पिंग वर्ब चूज़ करना है। उसके बाद आपने नॉट लगाना है uh, और उसके बाद आपने ऑब्जेक्ट लिखना है, ठीक है। हम आप बना के देखते हैं। पहले हम एक सिंपल सा सेंटेंस बनाते हैं कि वो चाय पी रही है। अब यहाँ पे हम देखें तो इसके अंदर उर्दू में पहचान क्या मैंने आपको बताई है, रही है, रहा है, रहे हैं वगैरह आता है। तो इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसको ट्रांसलेट करने की कोशिश करें। यहाँ पे सबसे पहले चूँकि ये वो है और ये फ़ीमेल है तो फ़ीमेल के लिए हम सिंगुलर के लिए कौन सा पर्सनल प्रोनाउन यूज़ करते हैं, सोचें ज़रा। शी यूज़ करते हैं, यस। तो हम सबसे पहले सब्जेक्ट की जगह पे क्या लगाएंगे, शी। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि शी के साथ, ही के साथ, इट के साथ या कुछ सिंगुलर नेम के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज़ करना है, इन तीनों में से इज़ यूज़ करना होता है। तो अब बिल्कुल ऑफ कोर्स ऑब्वियस बात है, हम यहाँ पे इज़ यूज़ करेंगे, शी इज़। अब चाय के, जब भी हम किस चाय की बात करते हैं, फॉर एग्जांपल चाय पीना, इसी तरह आप दूध पीना या मेडिसिन की जब हम बात करते हैं, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ वो मेडिसिन खा रहा है, वो मेडिसिन खा रही है, या वो मेडिसिन ले रहा है या मेडिसिन ले रही है, वो चाय पी रही है, चाय पी रहा है या चाय पी रहे हैं, तो इनके साथ आप टेक का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। पीना की इंग्लिश वैसे ड्रिंक भी होनी है, ड्रिंक पीना होता है, टेक भी पीना होता है, लेकिन यहाँ पे टेक का मतलब लेना भी होता है। तो यहाँ पे जब भी चाय की बात करनी, दूध की बात करनी है या आपने मेडिसिन वगैरह की बात करनी, तो आपने कौन सी हेल्पिंग, अपना कौन सी वर्ब यूज़ करनी है, टेक। तो यहाँ पे हम लिखेंगे take, she is take tea. तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि सोचे ज़रा, क्या ये सेंटेंस करेक्ट है? तो बिल्कुल ये करेक्ट नहीं है, ये रॉन्ग है, मैंने जानबूझ के लिखा है। चूँकि हमारे पास जो पहचान है, जो तरीक़ाकार है इसका फ़िक्रे को बनाने का, वो क्या है कि सबसे पहले आपने लिखना है सब्जेक्ट प्लस आपने कोई इज़ एम आर में से कोई पर्सनल प्रोनाउन को depending on the personal pronoun आपने कोई हेल्पिंग वर्ब लगाना है। उसके बाद आपने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आपने आई एन जी का इजाफा करना है, जिसको प्रेजेंट पार्टिसिपल बोलते हैं, और फिर आपने ऑब्जेक्ट लिखना है। लेकिन यहाँ पे मैंने क्या किया है, she is take tea, this is wrong, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से मैं इसको एक दफ़ा इरेज कर देता हूँ टी को, तो हम यहाँ से ये ई को उड़ाएंगे यहाँ से, और यहाँ से हम लिखेंगे इसको शी इज़ टेकिंग, ये आई एन जी लगाएंगे साथ, शी इज़ टेकिंग टी। और at the end just make sure this you have to put the full stop at the end of each and every single sentence, otherwise your sentence would be considered incorrect. You must have to put the full stop at the end. ये पंक्चुएशन का हिस्सा है, ये किसी भी सेंटेंस के साथ आपको लगाना होता है। इसी तरह मज़ीद प्रैक्टिस कर लेते हैं कुछ सेंटेंसेस की। अ, अगर present continuous tense की फ़िक्रात की और मिसाल लें, यहाँ पे हमारे पास और भी फ़िक्रात हो सकते हैं।
जैसे यहाँ पे हम कहते हैं कि वो पहला सेंटेंस जो मैंने एग्जांपल में लिया था वो लाहौर जा रहे हैं, फॉर एग्जांपल हम कर लेते हैं। तो इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे? ये प्लूरल है, गौर करें, वो लाहौर जा रहे हैं, ये ऐसा नहीं मैं कह रहा कि वो लाहौर जा रहा है, तो ये प्लूरल में आ रहा है, तो हम यहाँ पे इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे? दे की इंग्लिश अपना वो की इंग्लिश क्या होती है, जब प्लूरल में हो यानी एक से ज़्यादा जब लोग हों तो हम क्या लेते हैं, दे दे। उसके बाद हम देखें कि यहाँ पे इसका हेल्पिंग वर्ब कौन सा आएगा, क्योंकि ये प्लूरल है तो इसके लिए ऑब्वियस बात है, यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, हेल्पिंग वर्ब हमारे पास आएगा आर, दे आर, ठीक है। हमने हेल्पिंग वर्ब कौन सा यूज़ किया है, आर यूज़ किया है। अब जाना की इंग्लिश क्या होती है, गो, दे आर गो, हम अकेला नहीं लिख सकते, एक दफ़ा मैं लिख लेता हूँ, दे आर गो टू लाहौर। अब आपने चूँकि ये एक स्पेशल नेम है, ये हमारे पास क्या है, एक स्पेसिफिक नेम है, प्रॉपर नाउन है, तो हम इसको, इसका जो लाहौर का पहला लेटर जो है वो एल है, इसको हम कैप्स में लिखेंगे, इसको स्मॉल एल नहीं लिखना आपने, कैपिटल एल लिखना है। At the end full stop आप ध्यान से दे दीजिए। अब यहाँ पे देखें ज़रा, हेल्पिंग वर्ब जो वर्ब है हमारे पास गो, इसके साथ आपने किसके इजाफा करना है, आपने इसके साथ आपने लगाना है जी I N G, they are going to Lahore. तो this is the correct sentence. अगर इसका ये था एक अफर्मेटिव सेंटेंस, असर्टिव सेंटेंस जो कि सिंपल था, बहुत आसान था, इसको अब आप नेगेटिव में बनाते हैं कि वो लाहौर नहीं जा रहे हैं, तो सिंपल है, कोई इसमें फंडा नहीं है। यहाँ पे देखें ज़रा, यहाँ पे दे आर सिंपल ऐसे लिखना है। हेल्पिंग वर्ब के फौरी बाद आपने क्या कौन सा यूज़ करना है वो, क्योंकि नेगेशन है, नेगेटिव सेंटेंस है, तो ऑब्वियस है यहाँ पे हम नॉट लगाएंगे, दे आर नॉट. उसके बाद same rest of the sentence चलेगा, they are not going to Lahore. तो बिल्कुल हम लाहौर नहीं जा रहे हैं, जाएंगे इंशाल्लाह। तो यहाँ पे they are not going to Lahore. तो आई होप आपको समझ आएगा, बहुत आसान है, सिंपल आपने सेम सेंटेंस है, जस्ट आर के बाद आपने नॉट लगा देना, बाकी rest of the sentence same चलेगा। उसके बाद हम इसका इंटीरोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं, इसका सवालिया फ़िक्रा कैसे बनेगा, सिंपल है, कोई मसला नहीं। इसके अंदर आपने क्या करना है, आर को स्टार्टिंग में ले आना है, यानी आप क्या करेंगे, are they not going to Lahore, और एट द एंड आपने इंटीरोगेटिव साइन, जिसको पाकिस्तानी ज़बान में, पाकिस्तानी भाषा में हम क्या बोलते हैं, इंटेरोगेटिव साइन या सवालिया निशान। तो this is not interrogative, this is interrogative sign. इसको आपने इंटेरोगेटिव साइन का आपने लगाना है, यानी क्वेश्चन मार्क या सवालिया निशान भी इसको आप कह लें, तो ये आपने लाजमी लगाना है चूँकि ये सवालिया फ़िक्रा है। तो ये था एक सिंपल फ़िक्रा कि इसको आप ऐसा समझ लें कि वो लाहौर क्या वो लाहौर जा रहे हैं या क्या वो लाहौर नहीं जा रहे हैं, तो ये क्या वो लाहौर नहीं जा रहे के लिए ये सिंपल सेंटेंस है। अगर नेगेटिव बनाना हो, अगर नेगेटिव भी हो और कोई डब्ल्यू एच फैमिली हम साथ शामिल कर लें, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि वो लाहौर क्यों नहीं जा रहे हैं, वो लाहौर कहाँ जा रहे हैं, तो यानी डब्ल्यू एच फैमिली को जब हम साथ इसमें ऐड कर लेंगे तो कोई मसला नहीं है इसके अंदर। आप क्या करेंगे, ये जो इज़ एम आर है इससे पहले जो भी डब्ल्यू एच फैमिली है, फॉर एग्जांपल मैं कह रहा हूँ कि वो लाहौर क्यों नहीं जा रहे, तो वो डब्ल्यू एच वाला जो हमारे पास है वर्ड है उसको पहले लिख लेंगे, बाकी rest of the sentence same चलेगा। तो हम लिख लेते हैं फॉर एग्जांपल कि वो लाहौर क्यों नहीं जा रहे, तो हम क्यों की इंग्लिश क्या होती है, वाई, आगे हम लगाएंगे why are they not going to Lahore. तो एट द एंड आपने इंटरोगेटिव साइन फिर से लगाना है। तो ये बहुत आसान है, इसके अंदर किसी किस्म का मसला नहीं है। एक मैंने इसको सिंपल सेंटेंस बनाया है जिसको असर्टिव या अफर्मेटिव सेंटेंस बोलते हैं। सिंपल है, आपने क्या करना है, बस पर्सनल प्रोनाउन का बहुत ख्याल करना है कि क्या ही है, शी है, इट है, दे है, यू है, वी है, प्लूरल नेम है या कुछ सिंगुलर नेम है। और हेल्पिंग वर्ब बहुत इंपॉर्टेंट है। present continuous tense के अंदर आपने इज़ एम आर यूज़ करना है। वो मैंने आपको बता दिया कि पर्सनल प्रोनाउन कौन सा हो तो उसके साथ कौन सी आपने हेल्पिंग वर्ब यूज़ करनी है। आई होप आपको ये मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको ये लेक्चर की समझ आई है, इसको सदका जारिया समझते हुए आप दोस्तों के साथ, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो के नीचे अगर आप जाएंगे तो आपको एक रेड बटन नज़र आएगा, आप उसको दबा दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और साथ ही राइट साइड पे बेल आइकन है वो भी दबा दें ताकि आपको मेरे आने वाली जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you so much, take care.